इस वीडियो में हम atmosphere की दो लेयर्स के बारे में जानेंगे ट्रोपोस्फिर जिसमें मौसम और खराब ozone शामिल है स्ट्रेटोस्फिर जहां अच्छी ozone हमें खतरनाक अल्ट्रावालिट लाइट से बचाती है हमारा atmosphere कई गैसे से बना है? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ये ग्रेविटी की वजह से हमारे आसपास बनी रहती है क्योंकि हवा कमप्रेसिबल होती है ते दूर जाने पर ये कम डेंस होती जाती है चलिए, पहले 50 किलो मीटर पर नजर डालते हैं जो हमारे एटमोस्फियर का 99 प्रतिशत हिस्सा है विजिबल सनलाइट एटमोस्फियर से गुजर कर जमीन को गर्म करती है जिसे की जमीन के आसपास की हवा भी गर्म हो जाती है अब उपर की ठंडी हवा, नीचे की गर्म हवा जो की एक्सपेंशन की कारेंट कम डेंस होती है को उपर पुष करते हुए नीचे की और बढ़ती है ये मूवमेंट कन्वेक्शन करेंट के रूप में जाना जाता है जो हमें हमारा वैदर सिस्टम प्रदान करता है जब आप 10 किलो मीटर तक उपर जाते हैं तो एट्मोसफियर और ठंडा होता जाता है ट्रॉपो-Paws, जहां टेंपरेचर सबसे ठंडा होता है ट्रॉपो-Paws के उपर स्ट्रेटोसफियर होता है इसके नीचे ट्रोपोस्फियर होता है जिसमें हमारी 80% हवा और पूरा वैदर सिस्टम होता है ये कम हवा वाली एक लेयर होती है जो उपर गर्म होती है क्यूंकि उपर की ओर इसे अल्ट्रा वालेट रेडिशन्स द्वारा गर्म किया जाता है जो अच्छी ओजोन द्वारा एब्सॉर्ब की जाती है और नीचे से ये ठंडी रहती है जो इसे डाइनमिकली स्टेबल बनाता है ये टर्बुलेंट ट्रोपोस्फियर से ठीक उल्टा है यदि आप कभी एक जेट एरप्लेन में बैठे हैं तो टेक ओफ के बाद टर्बुलेंट ट्रोपोस्फियर की वजह से आपको एक बंपी राइड मिली होगी लेकिन जैसे ही आप बादलों और मौसम के उपर पहुँचते हैं आपकी यातरा स्मूद हो जाती है प्रोपिलर प्लेन्स इतना उचा नहीं उड़ सकते क्योंकि हवा कम होने के कारण प्रोपिलर हवा पर ग्रिप नहीं बना पाते तो ये अच्छी स्टेटोसफेरिक ओजोन आती कहां से है विडियो को रोकें और ओजोन के फॉर्मूले के बारे में सोचें वैल ओजोन ओक्सीजन का एक एलोट्रॉप है इसके मॉलिक्यूल्स तीन ओक्सीजन अटमस से बने होते हैं जो कि आपस में वीकली बॉन्डिड होते हैं ये एक अंस्टेबल गैस है जो कि धीरे-धीरे मॉलिक्युलर ओक्सीजन में डिकंपोज हो जाती है स्टेटोस्फियर में ओजून लगातार अल्ट्रावालेट लाइट्स द्वारा बनती और तूटती रहती है जिसे ओजून ऑक्सिजन साइकल कहते हैं स्टेटोस्फियर में UV को मॉलिकिलर ऑक्सिजन द्वारा एब्सॉर्ब किया जाता है और वो दो फास्ट मुविंग एटम्स में विभाजित हो जाती है ये फास्ट मुविंग ऑक्सिजन एटम्स उनके आसपास के air molecules yarnytrogen और oxygen के साथ टकराते हैं इस से फ्री oxygen एटम्स की speed कम हो जाती है और उन्हें molecular oxygen के साथ जुड़कर ozone बनाने का मौका मिल जाता है यदि वे बहुत तीजी से मूव करते हैं तो वे केवल बाउंस होकर निकल जाएंगे हवा के मॉलेक्यूल्स के साथ वो जो एनर्जी शेयर करते हैं, वो अपर एट्मोस्वियर को गर्म कर देती है Oxygen atom अब ozone बनाने के लिए oxygen molecule के साथ जुड़ गया है ozone ultraviolet light को absorb करने में बहुत effective होती है जिससे कि वो वापस एक oxygen atom और एक oxygen molecule में विभाजित हो जाती है और अपर atmosphere को गर्म रखती है जैसे ही oxygen atom वापस से slowly move करना शुरू करता है फिर से ozone बन जाती है ozone पूरे stratosphere में फैली होई है जो यहाँ काले रंग में दिखाई गई है आपको क्या लगता है कि high up और low down ozone काफी कम क्यों है याद रखें कि ozone बनाने के लिए हमें ultraviolet light और oxygen की जरूरत होती है pause करें और सोचें वेल यहाँ बहुत कम oxygen है और यहाँ tropopause के पास जोकि lowest temperature वाला point है जहाँ troposphere और stratosphere मिलते हैं यहाँ कोई ultraviolet light नहीं होती इससे उपर वाली ozone द्वारा पहले ही absorb कर लिया जाता है तो यह है हमारी ozone layer यदि ozone को solids की तरह एक साथ दबा दिया जाए तो यह केवल एक cardboard की sheet की जितनी मोटी होगी लिकिन यह वास्तव में एक 20 से 30 km तक फैली हुई gas है हमारे atmosphere में oxygen के आने से पहले UV पृत्वी की सदह तक पहुँच सकती थी और उसने किसी भी प्रकार के जीवन को पनपने नहीं दिया ozone troposphere में भी मौझूद होती है जो कि मुख्य रूप से यातायात से होने वाले production पर sunlight के action दवारा बनती है यह photochemical smoke बनाने में सहयक होती है जो कि एक polytent है Part 2 में हम ozone layer के famous hole के बारे में जानेंगे